हेलो फ्रेंट्स मैं राके स्वागत करता हूँ आपका आर्के टेक्निकल यूटूब चैनल में चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल न भूले हेलो फ्रेंट्स कैसे हैं आप सब आयोप आप सब अच्छे होंगे देखिए आज की वीडियो का टोपिक थोड़ा सा अलग है इसमें आज ना में कोई आपको एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा ना किसी इंट्रेस्ट के बारे में बताऊंगा और ना ही आपको किसी moratorium जैसी कोई information के बारे में बताऊंगा आज मैं moratorium के एक opposite news बताऊंगा जो कि आपको कभी भी नहीं करना चाहिए तो उसकी पूरी जानकारी मैं आपको दे दूंगा जानकारी देने से वहले मैं आपको बता दूँ आप में बता देता हूं moratorium होता क्या है moratorium एक eth compare qualified Moratorium का मतलब इन थीटने महीं आतने महीने पर टाइम मिल जाता है और जो time आपको मिलता है उसके बाद में आपको वह पे करना पड़ता है बेंट्रेस्ट किया होगा वह company decide करती है 24 परसेंट भी हो सकता है वो 30 परसेंट भी हो सकता है वह company company के उपर destructive अभ्समिन अब सबसे ब्ड़कर रखना वैशंग आ जाता है कि मौराटोरियम आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए देखिए मेरा हिसाब मान्यतaking आ आपको time मिल गया लेकिन दो महिने के बाद जब आप पे करते हैं तो उसका आपको extra interest देना पड़ता है जो आपका interest लगता है वो तो लगता ही लगता है उसके उपर और interest लगता है जिसको चक्रवर्ती व्याज बोलते हैं तो उसमें क्या होता है उसमें अगर आप कुछ कम्प गैसे जा गया सब कुछ कंफर्म हो गया आप बेचिंत हो गये कि हमारा मोरेटोरियम में एक्टिवेट हो चुका है ठीक है लेकिन कुछ कमपनिया क्या करती है है अक्टिवेट होने के बाद बों आपकी यमाई की टेट तो बढ़ा देती हैं अगा आपको दो महीने का मौराटोरियम दिया तो दो 590 रुपय की अब वो 590 रुपय का ECS bounce charge कर लेते हैं अब आपका moratorium भी activate हो गया आपका ECS bounce charge भी कट गया अब आप करेंगे company को call तो company आपको बोलेगी आपने हमें mail किया था moratorium activate करने के लिए हमने आपका moratorium activate कर दिया अगर आप हमारे पास mail करते ECS stop करने के लिए तो हम ECS stop कर द आपको बहुत सारा समय लग जाएगा और हो सकता है आपको जल्दी लोन अप्रूब ना हो अगर कहीं से भी आप कोई भी सामान पर्चेस करते हैं यह माई पे या होम लोन लेते हैं या परसनल लोन लेते हैं तो उस समय आपको बहुत ही ज्यादा problem का सामना करना पड़ेगा तो मैं सभी लोगों से यही कहना चाहूंगा कि आपके सामने आ खड़ी हो यह आप यह माई पे नहीं कर पा रहे हैं तो ही आप उस समय मोराटोरियम लीजिए अधरवाइस एक हजार दोहजार रुपए के लिए आप मोराटोरियम के चक्कर में ना पड़े यह बहुत ही गलत है लेकिन हां यह सारी कंपनियां नहीं करती है कुछ कंपनियां हैं जो करती है जैसे कि मैं नाम लेना चाहूंगा बजाज फिन्सर्व कर बजाज फिन्सर्व क्या करती है काफी लोगों के मैसे जा रहे हैं कि वह मोराटोरियम करने के बाद यह पता नहीं है कि मुझे मैल भी करना पड़ेगा ECS इस इस्टोक करने के विलिस्ट पूरि नहीं को यह ऐसे ओक उसके बाद में क्या होता है अफके जल्दी कोई लोग n रही करने मैं क्तुबर मिलता है आगर के ऐसा कभी Spanish झालां कांद मोलते हैं अधिंव स्टाओ पर कोई भी फाइदा नहीं है सबसे पहली बात तो उस पर इंट्रेस्ट भी आपको डबल देना पड़ेगा दूसरी बात अगर आपका ECS बांस हुआ और आपके आने वाले फ्यूचर में आपको लोन लेने में भी प्रोब्लम होगी तो आप ऐसा कभी कभी ऐसी गलती ना करें कहीं से भी अपने यार दोस्त से ले लीजिए या आपको ज्यादा करते हैं तो इन से अच्छा इनको अच्छा ब्याज देने से अच्छा आपका सी मिलने वालों को दे दीजिए और उससे आप लेके ये माई पे कर दीजिए इस मौराटोरियम का चक्कर में ना पड़े वरना मौराटोरियम में अगर ठीक तरह से फस गए तो जिंदगी में कभी आप दोवारा मौराटोरियम नहीं लेंगे इतनी बड़ी दहसत पैदा कर द आई हो तो कमेंट सेर और लाइक करना ना भूलें अगर आपको कोई सजेशन देना है नेक्स्ट वीडियो के लिए को सजेशन देना चाहते हैं या आपको कोई जानकारी चाहिए समझ में ना आई हो तो आप कमेंट कीजिए मैं एस सून आस पॉसिबल आपका रिप्लाई कर आपका रिए